भूटान के राजकुमार नवांग और जोधपुर राज परिवार के सदस्य RudraniRathod की शादी एक बार फिर से पूरे देश में चर्चा का विषय है। नेपाल से जोधपुर पहुंची बारात और मेहमानों ने एक बार फिर सदियों से आपसी अटूट रिश्तों को फिर से प्रगाढ़ कर दिया है। यह हर्ष का विषय है कि आज भी क्षत्रिय समाज देश के सीमाओं से परे आपसी रिश्तों और परंपराओं के माध्यम से आपस में जुड़ा हुआ है। क्षत्रिय समाज में देश काल की सीमाओं से बाहर भी रिश्तों और संबंधों की यह श्रृंखला अनवरत राम और कृष्ण के काल से है। भगवान श्री राम मिथिला देश के दामाद थे। धनुर्धर अर्जुन की शादी मणिपुर की राजकुमारी चित्रांगदा के साथ हुई थी। पूर्वजों से शुरू हुई ये परंपरा आज भी हमारे बीच जिंदा है, जो उत्तर से लेकर दक्षिण और पश्चिम से लेकर पूर्व तक की संस्कृतियों के जुड़ाव सबसे बेहतर सेतु बनी हुई है। जयपुर के महाराजा सवाई मानसिंह द्वितीय की शादी कूच बिहार पश्चिम बंगाल की राजकुमारी गायत्री देवी के साथ हुई। Jodhpur महाराजा गज सिंह जी की बारात पुंछ कश्मीर गई थी। जैसलमेर के महारावल बृजराज सिंह जी नेपाल राज परिवार के दामाद हैं। महाराज जगत सिंह जयपुर की शादी भी थाईलैंड के राज परिवार में हुई थी। डूंगरपुर राज परिवार के हर्षवर्धन सिंह जी की बेटी का ससुराल सुदूर दक्षिण के मैसूर राज परिवार में है और नेपाल के महाराजा ज्ञानेंद्र के पुत्र का ससुराल राजस्थान के सीकर में है। पाकिस्तान के उमरकोट के राणा चंद्र सिंह राजस्थान के देवगढ़ ठिकाने के दामाद हैं और राजकुमारी करणी सिंह की बारात जयपुर के कानोता ठिकाने में आई थी। मेवाड़ के महाराज कुंवर विश्वराज सिंह मेवाड़ का विवाह पंचकोट बिहार की एक राजकुमारी के साथ हुआ तो लक्ष्यराज सिंह मेवाड़ उड़ीसा के दामाद हैं। अलवर के महाराज भंवर जितेंद्र सिंह का विवाह भी हिमाचल प्रदेश के ददसीभा ठिकाने में हुआ है। वहीं बाहुबली नेता धनंजय सिंह की बारात आंध्र प्रदेश में पहुंची थी। इन सभी उदाहरणों से साफ है कि हमारे देश की परंपरा और संस्कृति इतनी समृद्ध है कि तमाम भौगोलिक सीमाओं और देश काल के बंधनों को तोड़ते हुए क्षत्रिय समाज आज भी इन वैवाहिक संबंधों और संस्कारों के बूते न जाने कितनी ही विभिन्न संस्कृतियों और परंपराओं से जुड़कर एक धागे में बंधता जा रहा है। ऐसे ही तमाम रोचक खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।